Hello friends, welcome to my YouTube channel Santosh education video में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bsc second year zoology minor से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। तो अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और अगर आपके कोई भाई बहन पढ़ते हो तो उनको यह वीडियो अवश्य शेयर करें, जिससे उनकी भी मदद हो सके। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके पहले हमने देखा था असमतापी जीवों में ताप नियमन की प्रक्रिया को। अब इसमें हम देखने वाले हैं समतापी जीवों में ताप नियमन को समझाइए या इस प्रक्रिया को। तो देखिए इसमें है समतापी प्राणियों में ताप नियंत्रण की भौतिक विधियों का वर्णन कीजिए, या अथवा करके ऐसा भी पूछा जा सकता है कि ताप यानी कि समतापी जीवों में ताप नियमन को समझाइए। तो देखिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए समतापी प्राणियों में tharmaregulation की भौतिक विधियां। देखिए इन प्राणियों के शरीर में एक अत्यधिक विकसित तापक्रम नियंत्रण विधि पाई जाती है और इसका कारण ता समतापन जैसा एक महत्वपूर्ण लक्षण उच्च श्रेणियों के जीवों के जीवन में होता है और जंतुओं के ताप को नियमित करने में ताप नियमन केंद्र पूर्ण सक्षम होते हैं और ताप नियंत्रण की निम्नलिखित विधियां समतापी जंतुओं में पाई जाती हैं। तो देखिए सबसे पहला आता है जब बाहरी ताप शरीर के ताप से कम होता है। तो देखिए ऐसे में क्या होता है, ऐसी स्थिति में गर्म रक्त वाले प्राणी अपने शरीर की ऊष्मा को विकिरण द्वारा वातावरण को दे देते हैं तथा अपने शरीर के ताप को स्थिर रखते हैं और इस स्थिति में उपचय दर बढ़ा दी जाती है और जिससे अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है जो नष्ट हुई ऊष्मा की क्षति पूर्ति करते हैं। अगर आप इसे पूरा लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। तो देखिए अब इसके बाद हम इसमें देखते हैं इसके आगे इसके प्रकार दिए गए हैं। देखिए इसी में फर्स्ट इसमें देखिए ये कौन कौन विधि से अपना ताप नियमन करते हैं। तो देखिए हम इसी को देखते हैं। तो देखिए शरीर के बल तथा रेशों को खड़ा करके, देखिए पहला स्तनधारी त्वचा में अनेकों तापग्राही पाए जाते हैं और ठंडे वातावरण में ठंडग्राही उत्तेजित हो जाते हैं तथा संवेदना को केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में तत्काल भेजते हैं। इससे जो प्रतिवर्ती क्रिया होती है उससे त्वचा में रक्त का प्रवाह बंद हो जाता है और ऊष्मा की हानि नहीं होती है। अब देखिए अब इसके बाद इसका सेकंड है रेशों की बहुत मोटी परत द्वारा ध्रुवीय एवं आर्कटिक क्षेत्रों में यानी कि पोलर एंड आर्कटिक रीजन्स में रहने वाले जंतुओं को सदैव ठंडे वातावरण में रहना पड़ता है और ये जंतु अपने चारों ओर रेशे की मोटी परत बनाकर अपने शरीर में मौजूद ऊष्मा को नष्ट होने से रोकते हैं। अब इसके बाद तीसरा देखिए इसी में धमनियां तथा सिरों का मोटा जाल बनाकर जलीय स्तनधारियों जैसे कि सील, व्हेल के सिरों पर धमनियां तथा सिरों का मोटा जाल पाया जाता है, जिससे शरीर की ऊष्मा धमनी रक्त में सिरा रक्त में पहुंच जाती है और इस प्रकार शरीर की ऊष्मा नष्ट होने से बच जाती है। अब देखिए फिर इसके बाद इसी में है चौथा, त्वचा में वसा का मोटा स्तर बनाकर। देखिए यानी कि by making a thick fatty layer in skin. तो देखिए जलीय स्तनधारी जैसे व्हेल, सील और आदि और डर्मल वसा की मोटी भित्ति बना लेते हैं जो जंतु के लिए अवरोधक परत यानी कि इंसुलेटिंग लेयर की भांति कार्य करती है, जिसे हम यह भित्ति ब्लेबर कहलाती है। कभी कभी इस परत का वज़न मछली के कुल वज़न का एक चौथाई होता है। आप देखिए अब इसी में दिया गया है, दूसरा वाला है, जब वातावरण का ताप शरीर के ताप से बहुत अधिक होता है या हो जाता है। अभी हमने देखा क्या था, जब वातावरण का ताप शरीर के ताप से बहुत कम हो जाता है। अब इसमें हम ये वाला देखने वाले हैं। तो देखिए जब वातावरण का ताप शरीर के ताप से बहुत अधिक बढ़ जाता है तो गर्म रक्त वाले जंतु इस ऊष्मा को प्राप्त कर लेते हैं तथा ऊष्मा के इस अधिक्य को विभिन्न प्रकार से नष्ट करते हैं। तो देखिए इसमें पहला दिया गया है त्वचा में रक्त के अधिक परिसंचरण द्वारा। जंतु द्वारा त्वचा में अधिक रक्त का परिसंचरण होने होने दिया जाता है, इससे शरीर की अधिक ऊष्मा का क्षय हो जाता है। फिर देखिए फिर इसमें है दूसरा वाला यानी कि सेकंड, बॉल तथा रेशों को त्वचा की सतह पर चिपका कर चिपका कर। तो देखिए बॉल तथा शरीर के रेशों को जंतुओं द्वारा त्वचा से चिपका लेने से अवरोधक परत यानी कि इंसुलेटिंग लेयर पतली हो जाती है तथा त्वचा से यानी कि स्किन से ऊष्मा की अधिक मात्रा वातावरण में छोड़ी जा सकती है। अब इसके बाद आता है पसीने के रूप में शरीर के पानी की हानि द्वारा। तो देखिए पसीने के रूप में शरीर के पानी को निकालकर भी शरीर का ताप नियंत्रण किया जाता है और पसीने के रूप में निकले पानी को वाष्पित करने हेतु पानी अपनी गुप्त ऊष्मा यानी कि लेटेंट लेटेंट हीट, तो गुप्त ऊष्मा, तो देखिए पानी अपनी गुप्त ऊष्मा शरीर से प्राप्त करता है तथा शरीर ठंडा हो जाता है। जैसे जैसे ताप बढ़ता है शरीर द्वारा अधिक पसीना निकाला जाता है और पसीना निकालने हेतु स्तनधारियों की त्वचा में श्वेत ग्रंथियां यानी कि स्वीट ग्लैंड्स यानी कि पसीने वाली ग्रंथियां पाई जाती हैं और पक्षियों तथा मार्सुपियल्स में श्वेत ग्रंथियां नहीं पाई जाती हैं। देखिए अब इसके बाद आता है इसका चौथा इसी में है वसा को शरीर के कुछ स्थानों पर एकत्र कर शरीर की शेष सतह से ऊष्मा नष्ट करना। रेगिस्तान में रहने वाले प्राणी सदैव गर्म वातावरण में रहते हैं और ये जंतु अपनी त्वचा की वसा को कुछ स्थानों पर एकत्रित कर लेते हैं तथा शेष शरीर की त्वचा से आसानी से शरीर की ऊष्मा नष्ट होती रहती है। अब देखिए इसमें है जीभ तथा मुख गुहा द्वारा पानी का वाष्पन करके। जैसे कि देखिए फ्रेंड्स आपने उदाहरण में देखा होगा कुत्ते को बहुत कम पसीना आता है, वह अपनी मुख गुहा और की सतह से पानी का वाष्पन करता है। शरीर से वाष्पन हेतु ऊष्मा लेकर शरीर को ठंडा कर देता है और हाँफने के समय कुत्ते के शरीर के पानी के वाष्पन की दर बढ़ जाती है। अब देखिए इसी में छठवां, शरीर के पानी का वाष्पन पसीने तथा हाँफने में करके। देखिए पालतू पशु तथा भेड़ शरीर से पानी निकालकर तथा हाँफकर शरीर के पानी का वाष्पन करते हैं। देखिए फिर इसी में है सातवां, शरीर के बालों तथा रेशों को चाट कर। तो देखिए कंगारू, बिल्ली, खरहा आदि अत्यधिक गर्मी पड़ने पर अपने शरीर के बालों तथा रेशों को चाटकर नरम यानी कि नम कर लेते हैं और यह पानी वाष्पित होने के लिए ऊष्मा शरीर से प्राप्त करता है तथा शरीर का ताप नियमित हो जाता है। अब देखिए बिल में घुसकर, देखिए छोटे छोटे रोडेंट्स जिनमें श्वेत ग्रंथियां नहीं पाई जाती हैं तथा वे हाँफ भी नहीं सकते हैं, इसलिए वे बिल में रहकर स्वयं को गर्मी से बचाते हैं। अब देखिए इसमें दिया गया है पंखों को खड़ा करके नौमा है। पक्षियों में श्वेत ग्रंथियां नहीं पाई जाती हैं, यानी कि पसीने वाली ग्रंथियां पक्षियों में नहीं पाई जाती हैं, इसलिए वे गर्मी से बचने के लिए अपने के शरीर की सतह से वाष्पित कर सकें और वाष्पन होने से शरीर ठंडा हो जाता है। अब इसके बाद आता है दसवां, ठंडे पानी में प्रवेश करके, यानी कि देखिए सुअर, वाटर बफेलो और हिप्पो दोपहर में ठंडे पानी में पड़े रहते हैं तथा वातावरण को गर्मी से बचाते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा बना हुआ यह वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड्स मैंने बॉटनी के भी सभी वीडियो बना दिए हैं पूरी यूनिट के, तो अगर आपको उन वीडियो को देखना है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।